सो हेलो किसके हाल चाल सभी लोगों के स्वागत है सभी का एक और वीडियो में। आज मैं आइलैंड पे आता हूँ। साइड में तुमने एक टीम देख ही ली होगी, बढ़िया भाई, साइड में उतर के वो। मेरे को यहाँ से एक वेपन तो मिल ही जाता है। और वो एक बहुत था क्योंकि इसको कुछ भी नहीं मिला था। मिला तो था बट तब तक देर हो चुकी थी, मैं नॉक कर चुका था इसे, जस्ट इसने वेपन पिक करा था। फिनिश करा इसे। इसके पास देखो मोसांट है, मोसांट है या क्या है वो यार, मेरे को नहीं पढ़ना इसका नाम इस गन का, बस स्नाइपर। ओके, आज से मैं इसको स्नाइपर बोलूँगा। ये स्नाइपर मैं उठाता हूँ और एस सिक्स एट सिक्स मैंने रख ली क्योंकि यार अभी क्लोज रेंज फाइट्स ही होती है ज़्यादातर यहाँ पे, मिड रेंज भी ना के बराबर ही होती है, उसके लिए मैंने ये स्नाइपर ले लिया ना। लेकिन फिर मैंने देखा इसको जी छत्तीस सी मिली थी भाई, वही बंदे को जो नहीं था स्टार्टिंग में, सही टाइम पे मैंने उसको मार दिया। तो यहाँ से मैं जी छत्तीस सी उठा लेता हूँ और तुम देख सकते हो भाई काफ़ी शांति है। मेरे को काफ़ी हद तक लग रहा था कि यहाँ पे शायद है नहीं कोई भी, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा तो देखो कवर में होते भी चल रहा था कि इन केस निकला है कोई बंदा। वो बहुत सही भाई, बहुत सही, जो मैंने you know hundred percent believe नहीं कर लिया था कि यस मैं बिल्कुल खुल्लम खुल्ला घूम सकता हूँ। मैं हल्का सा खुद को रिवील करा कि अगर कोई उस छत पे होगा उस कॉर्नर पे तो ज़रूर शूट या फिर कुछ तो फुटस्टेप्स देगा, एंड बिल्कुल उसे फुटस्टेप्स दे दिए। उस वाले कॉर्नर पे हो, मेरे पास स्नाइपर है तो फ़ायदा उठाते हैं ना। ज़रा बताना ही हेडशॉट तुम्हें कैसा लगा भाई, पसंद आया तो यार एक सब्सक्राइब तुम कर सकते हो अगर नए हो इस चैनल पे, एंड अगर पहले से देख रहे हो नए नहीं हो पर सब्सक्राइब नहीं करा तो ज़रूर उस पर टैप कर देना। अब मैं यहाँ से निकले तो तीन किल्स बढ़िया, इतने भी ज़्यादा नहीं है but you know final kill बहुत औसम था, तो मैं काफ़ी खुशी खुशी यहाँ से निकला था। दरवाजे खुले हैं यहाँ के तो ज़रूर, यप वो देखो बंदा घूर भी रहा है मेरे को। चलो नॉक तो वो हो गया, होना ही था, लेकिन यार हेडशॉट कैसे नहीं लगा? नहीं बिल्कुल लेटा था वो, सर पे ही शूट करा था मैंने। अब क्या कर सकते हैं, अब सबसे बड़ा चैलेंज ये था, मुझे लग रहा था यार दरवाजे सारे घरों के खुले हैं, वो भी नॉक ही हुआ है, अकेला तो है नहीं, तो क्या मैं बोट से वहाँ तक जा पाऊँगा, क्या ये मेरे को मौका देंगे? अभी तक तो सब कुछ सही जा रहा है, मेरे को कोई दिख भी नहीं रहा वहाँ पर, तो मे बी इसके टीममेट्स हैं ही नहीं यहाँ पर, तो ईजिली मैं इसको फिनिश कर सकता हूँ। डाशिया की आवाज़ भाई, ये इनका तीसरा टीममेट था कि किस पे शूट कर रहा था? टीममेट था भी या फिर नहीं, क्योंकि मेरे पे नहीं देखो इस गाड़ी वाले पे शूट कर रहा था, मेरा किल चोरी होते होते बच गया। बट स्टिल मैं अभी तक भी यही समझ रहा था कि क्या पता भाई टीममेट हो, इनका चौथा बंदा भी हो, जैसे तीसरा आया, मैं भी चौथा भी आ जाए तो मेरे को ना थोड़ा कवर से ही जाना चाहिए, मैं सीधे से नहीं जाऊँगा। क्योंकि वहाँ पे जिस बंदे को नॉक करा वो पीछे की तरफ़ चला जाता तो मैं भी उसे रिवाइव मिल रहा हो, देखो। और काफ़ी शांति भी थी यहाँ पे तो समझ जाओ, जब भी शांति हो ना, कोई फुटस्टेप ना दे तो पक्का कहीं ना कहीं कोने में बैठ के रिवाइव हो रहा है। तो मैं लिटरली रैंडम मोली फेंक देता हूँ, मेरे को कुछ नहीं पता यहाँ पे होगा, कोई नहीं होगा, लेकिन बस फेंक दी कि यार क्या पता वन परसेंट चांस वो हो और काम बन जाए। क्योंकि मैं नहीं चाहता था यहाँ पे मरना भाई, ये तीन किल्स इतने औसम निकाले मैंने, पूरी स्क्वाड खत्म करनी। मेरे को देखो स्पॉट हुआ, मेरे को स्पॉट हुआ बंदा भाई रेंगता हुआ जा रहा था। और तुम देख रहे हो फुटस्टेप नहीं दे रहा, उसने शायद देख लिया मेरे को, वो सोच रहा है कि मैं नहीं ढूंढ पाऊँगा, पर बेटे मैंने ऑलरेडी स्पॉट कर लिया तुझे। इनका नहीं है भाई कोई भी चौथा टीममेट अभी तक आना होता तो आ जाता। और वो कहाँ गया? इसको गाड़ी से उड़ाया था वो लिटरली, या तो उसका स्पीड हैक था, वो कहीं छुप गया कोने में या कहीं दूर ही निकल गया। ये क्या लूट है यहाँ पे, क्या है? नहीं भाई री, रियल पेयर ही था ये, वही जिसको मैंने नॉक करा था। मुझे लगा लूट है यार, क्योंकि यहाँ पे देखो इसका हेलमेट दिखाना, अक्सर इस वाली जगह पे ना घासों में लूट पड़ी रहती है, मुझे लगा हेलमेट है, पर नहीं। मे बी ये इनका चौथा टीममेट हो या फिर ना भी हो, पर जाना मेरे को उस तरफ से ही एंड वो जी छत्तीस ही चला रहा है, मोस्ट प्रोबेबली स्पोर्ट कर लेगा। एंड सारे चीटर हैं, नॉर्मल सी बात है वो तो मरूंगा मैं पक्का, तो मैं ये रिस्क बिल्कुल नहीं ले सकता। इस उबड़ खाबड़ से रास्ते से चला जाऊंगा मैं भाई, मैं मैं झेल लूंगा इतना, चीटर से मरने से बेहतर है। बढ़िया you know start मिल चुका है, क्यों ना इसको बढ़िया गेम बनाया जाए। दैट्स वाई मैं रिस्क नहीं लेता, मैं उस बंदे को भी अवॉइड कर देता हूँ, नहीं चाहिए बाद में देख लूँगा। यहाँ ड्रॉप लूट आया था मैं, एंड अब ये जो गन शॉट्स के बाद है ना, सेंट्रल रोड के you know central road से आते, इस हिल से नहीं आते, इतना मेरे को पता है। पता नहीं मे भी हो सकता है उस वॉच टावर पे बैठा हो बंदा, इसलिए मैं देखना गाड़ी यहाँ स्लो करा मैंने ताकि फुटस्टेप ले सकूँ, बट नहीं है यहाँ पे, वो नीचे की तरफ ही है। तो हाँ इसको मैं मार सकता हूँ, स्नाइपर है मेरे पास। वो देखो स्पॉट हुआ मेरे को नीचे पेड़ के पास, अगर तुम देखो दीवार सी जो है ब्रोकन वॉल। अरे भाई ये शॉट लगना था।